जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं भाई सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे इंडिया और वेस्ट इंडीज़ के बीच में जो पहला ओडीआई मैच खेला जाएगा, डिटेल में कवर करेंगे भाई किस प्रकार आप लोग अपना टीम सिलेक्शन करोगे, कौन से 11 प्लेयर्स को पिक करना है, क्या क्या इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं, अपनी टीम में बेस्ट ऑप्शन में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी आपको किसको लेकर चलनी है, सारी चीज़ें डिटेल में देखेंगे, विद स्टैट्स देखेंगे। हेड टू हेड में आपको कौन से प्लेयर के आंकड़े किस प्रकार के देखने को मिलेंगे, जिस वेन्यू पर यह मैच है उस वेन्यू पर कौन सा प्लेयर यहाँ पे अच्छी परफॉर्मेंस दे सकता है या फिर किसके स्टैट्स जो रहेंगे वो आपको काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जाएंगे। तो सारी चीज़ें हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे दोस्तों, तो वीडियो आप लोग कंप्लीट वॉच करना, कोई भी इंफॉर्मेशन या फिर कोई भी स्टैट्स आपको मिस नहीं करना है। वेन्यू की बात करें, केनिंगटन ओवल बारबाडोस के वेन्यू पे मैच खेला जाएगा, 7 बजे मैच स्टार्ट होगा भाई शाम के, तो वीडियो आप लोग टाइम से पहले जरूर से कंप्लीट वॉच कर लेना, ठीक है, क्योंकि कोई भी इन्फॉर्मेशन या फिर कोई भी स्टैट्स आपको मिस नहीं करने। बाकी चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लेना, और Telegram Channel के साथ में नहीं जुड़े भाई, ये हमारा Telegram Channel है, इसके साथ में ज्वाइन कर सकते हो comment सेक्शन में और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोनों जगह पर आपको इसका लिंक मिल जाएगा। अब अपडेट क्या होगी, देखो टॉस के बाद में कोई भी अपडेट्स होंगी, फाइनल टीम में कोई भी चेंज करेंगे या फिर जिस टीम के साथ में हम लोग ज्वाइन करेंगे वो टीम आपको मिलेगी सिर्फ इसी Telegram Channel पर टॉस के बाद में। तो टेलीग्राम से जुड़ जाना भाई comment सेक्शन में और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोनों जगह पे आपको हमारे Telegram Channel का लिंक मिल जाएगा। मैच की बात करते हैं, वेन्यू की बात करें, सबसे पहले एक बार फिर से आपको बता दूं, केनिंगटन ओवल बारबाडोस के वेन्यू पे ये मैच खेला जाएगा, यानी कि वेस्ट इंडीज के विकेट के ऊपर आपको मैचेस देखने को मिलेंगे। अब इस वेन्यू की बात करें तो यहाँ पे भाई देखो 44 जो है ओडीआई मैचेस खेले जा चुके, जहाँ पे 19 मैच विन करे फर्स्ट बैटिंग ने, 25 मैच विन करे सेकंड बैटिंग ने। यहाँ पे आपको दिखेगा कि थोड़ा सा एडवांटेज सेकंड बैटिंग के फेवर में जा सकता है, क्योंकि फर्स्ट बैटिंग के कंपेयर में सेकंड बैटिंग वाली टीम ने थोड़े से ज्यादा मैचेस यहाँ पे विन कर रखे हैं। एवरेज स्कोर 235 के आसपास। अब एवरेज स्कोर अगर 235 के आसपास है तो मेरे अकॉर्डिंग देखो चीजें यहाँ पे बल्लेबाजों के फेवर में आपको कहीं ना कहीं जाती हुई जरूर से दिखेंगी। मतलब इंडिया की टीम अगर इस मैच में पहले बल्लेबाजी करना है तो आप लोग ये मान के चलो भाई 300 प्लस या फिर 300 के आसपास आपको स्कोर डेफिनेटली देखने को मिल सकता है। स्कोरिंग पैटर्न में देखोगे 200 से कम इस वेन्यू पे 13 बार स्कोर बन चुका, 200 से 249 के बीच में 12 बार, 250 से 299 के बीच में 14 बार और 300 प्लस का जो स्कोर है वो 5 बार बन चुका। अब एक चीज नोटिस करोगे तो 300 प्लस का जो स्कोर है ना वो 44 मैच में से सिर्फ 5 मैच में बना है, मतलब शायद उतना हाई स्कोर ना जाए, लेकिन भाई इंडिया की जो टीम है इनकी जो बैटिंग है उसके अंदर आपको काफी ज्यादा डेप्थ देखने को मिलेगी। और दूसरी चीज सामने है वेस्ट इंडीज की टीम, जिनकी गेंदबाजी उतनी कुछ ज्यादा स्ट्रॉन्ग है नहीं, क्योंकि आपने ये चीज भाई देख ली कि अभी जो वर्ल्ड कप क्वालिफायर के मैचेज हुए थे ना, वहां पर भी जो कमजोर टीम थी, जैसे कि नेपाल की टीम्स की बात करूँ या फिर अदर जो भी टीम्स थी भाई, उन्होंने भी वेस्ट इंडीज की टीम को पेल दिया था, ठीक है। तो वेस्ट इंडीज की जो गेंदबाजी है वो उतनी ज्यादा बढ़िया नहीं है। तो अगर इंडिया की टीम इस मैच में पहले बल्लेबाजी करना आएगी, एटलीस्ट देखो 280 प्लस का स्कोर तो मैं एक्सपेक्ट करके जरूर चलूंगा, बट मेरे अकॉर्डिंग हो सकता है आपको 300 प्लस भी यहाँ पे देखने को जरूर से मिल जाएगा। रिसेंट मैचेस की बात करते हैं, अब इस वेन्यू पे पिछले मैचेस में कितना स्कोर बना एक बार वो चीज़ देख लेते हैं, इससे आपको थोड़ा सा चीज़ें पिच के बारे में और थोड़ा सा क्लियर हो जाएंगे।
मैच नंबर 3 था New Zealand tour of West Indies का, जहां पे वेस्ट इंडीज की टीम ने 301 करे थे 8 विकेट पे, न्यूजीलैंड ने चेज कर दिया था 47 ओवर में और 5 विकेट से मैच को विन किया था। उसके बाद में सेकंड मैच देख लो, न्यूजीलैंड यहाँ पे 212 कर पाई और वेस्ट इंडीज यहाँ पे 161 पे ही पूरी टीम ऑल आउट होकर चली गई 35.5 ओवर में, और न्यूजीलैंड की टीम जो थी उसने डीएलएस के चलते मैच को विन किया था। फर्स्ट ओडीआई देख लो, न्यूजीलैंड यहाँ पे भी बड़ा स्कोर नहीं कर पाई, हालांकि न्यूजीलैंड की जो बैटिंग है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, लेकिन फिर भी केवल 190 रन ही कर पाई, 45.5 ओवर के आसपास उन्होंने बैटिंग करी और वेस्ट इंडीज की टीम ने 193 रन बना के 5 विकेट पे यहाँ पे मैच को विन किया था। अब एक ही मैच में दोनों टीम्स काफी बढ़िया खेली, जो कि था भैया थर्ड ओडीआई मैच दोनों टीम्स के बीच में, जहां पे 300 प्लस का स्कोर बना। लेकिन दो जो मुकाबले थे उनमें देख सकते हो न्यूजीलैंड 212 और न्यूजीलैंड ने करे केवल 190। मतलब न्यूजीलैंड की टीम भी यहाँ पे उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाई। मेरे हिसाब से इतनी क्वालिटी ऑफ वेस्ट इंडीज के गेंदबाजी में भाई है नहीं कि वो न्यूजीलैंड जैसी टीम को यहाँ पे 200 के अंडर आउट कर दे, ठीक है। बट न्यूजीलैंड ने क्या बैटिंग करी वो चीज़ मेरी समझ से बाहर है। बाकी इंडिया की टीम से एक्सपेक्टेशंस रहेंगी कम से कम 270 280 प्लस का स्कोर यहाँ पे अगर पहले बैटिंग करने आ रही है तो जरूर से लगाएगी। उसके बाद में बात करते हैं भाई हेड टू हेड मैचेस के बारे में। यहाँ से देखो दोनों टीम्स के बीच में 135 मुकाबले खेले जा चुके ओडीआई के अंदर, 70 इंडिया ने विन करे, 63 यहाँ पे वेस्ट इंडीज ने विन करे, तो वेस्ट इंडीज आपको कहीं पीछे देखने को नहीं मिलेगी। दो मुकाबले दोनों टीम्स के बीच में टाई खेले जा चुके हैं। पिछले 3 मुकाबले देखोगे तीनों मैच यहाँ पे वेस्ट इंडीज के सामने ओडीआई के अंदर भाई इंडिया की टीम ने विन करे हैं, ठीक है। इंडिया 225, वेस्ट इंडीज केवल 137 कर पाई। सेकंड मैच वेस्ट इंडीज ने 311, इंडिया ने 312 बना के चेज कर दिया। मैच नंबर 3 देखोगे इंडिया ने 308 करे, वेस्ट इंडीज भी पाई 305 के स्कोर तक गई। मतलब पिछले 3 मुकाबले ओडीआई के अंदर वेस्ट इंडीज की जो टीम रही है वो इंडिया के सामने काफी अच्छा खेली है, लेकिन एक ही मैच जहां पे वो बड़ा स्कोर नहीं कर पाई। तो देखो वेस्ट इंडीज की बैटिंग में आपको गहराई तो जरूर देखने को मिलेगी, लेकिन उनके प्लेयर जो है उतनी बढ़िया फॉर्म में नहीं है, क्योंकि ये चीज आपने यार जो वर्ल्ड कप क्वालिफायर के मैचेज हुए थे ना वहां पे भी ये चीज आपने नोटिस जरूर करी होगी। अब बात करते हैं दोनों टीम्स की प्लेइंग 11 और प्लेयर के स्टैट्स के बारे में। तो सबसे पहले इंडियन टीम के साथ में स्टार्ट करते हैं। रोहित शर्मा रहेंगे, हेड टू हेड स्टैट्स देखेंगे, सभी प्लेयर के वेन्यू के स्टैट्स देखेंगे, मतलब जिस वेन्यू पे ये मैच है इस वेन्यू पे कौन सा प्लेयर कैसी परफॉर्मेंस करके जा सकता है। तो सबसे पहले बात करते हैं भाई इंडिया टीम के बारे में। तो सबसे पहले रोहित शर्मा रहेंगे, 36 मैच में 1601 रन से 57.5 का एवरेज है वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट ओडीआई मैचेस में, जो कि काफी बेहतरीन मुझे लगा। बाकी किसी भी इंडियन प्लेयर के आपको वेन्यू के ऊपर कोई भी स्टैट्स देखने को नहीं मिलेंगे, क्योंकि कोई भी प्लेयर इस वेन्यू पर अब तक एक भी मुकाबला नहीं खेला, ठीक है। शुभमन गिल की बात करते हैं भाई, अभी रिसेंटली टेस्ट मैच में उतना कुछ ज़्यादा इंपैक्ट नहीं छोड़ पाए, लेकिन वनडे मैचेस में मैं उम्मीद करूँगा इनके बल्ले से बढ़िया पारियां आपको जरूर देखने को मिलेंगी। 3 मैच में 205 रन से 102 का एवरेज है वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट ओडीआई के अंदर, जो कि काफी बढ़िया है, ठीक है। विराट कोहली रहेंगे, 42 मैच में 2261 रन से 66.5 का एवरेज है। तो टॉप के 3 प्लेयर आप लोग देख सकते हो, सभी का जो एवरेज मिलेगा वो आपको काफी बेहतरीन मिलेगा वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट। उसके बाद में सूर्य कुमार यादव, जो कि ओडीआई के अंदर उतने ज्यादा फिट अभी तक नहीं बैठे, बट उम्मीद करते हैं भाई इस मैच में अगर बैटिंग आती तो अपनी टीम के लिए बहुत अच्छी पारी खेल के जरूर जाएंगे। T20 में इंडियन टीम के लिए बहुत बढ़िया काम इन्होंने किया, लेकिन ओडीआई मैचेस में अभी तक उतना इंपैक्ट ये नहीं छोड़ पाई है। 6 मैच में 134 रन से 26.5 के आसपास एवरेज है। ईशान किशन 1 मैच में 28 रन, हार्दिक पांड्या 6 मैच में 70, बैटिंग में वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट हार्दिक उतना कुछ खास इंपैक्ट नहीं छोड़ पाई अब तक, 23 का एवरेज है, 7 विकेट्स इनके नाम है।
रविंद्र जडेजा 29 मैच में 265 रन से 41 विकेट इनके नाम है। शार्दुल ठाकुर 7 मैच में 35 रन से 11 विकेट इनके नाम है। मोहम्मद सिराज के नाम 6 मैच में 9 विकेट है। यूजी चहल 10 मैच में 20 विकेट है और कुलदीप के नाम 16 मैच में 26 विकेट है। तो ये इंडियन टीम के स्टैट्स है भाई वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट, यानी कि हेड टू हेड मैचेस के, ठीक है। क्योंकि इंडिया के प्लेयर ने इस वेन्यू पर अभी तक देखोगे तो कोई भी यहाँ पे मुकाबला नहीं खेला ओडीआई की अगर बात करेंगे, ठीक है। तो सभी के स्टैट्स आपके सामने। अगर इंडिया की टीम पहले बैटिंग करना है, रोहित, शुभमन गिल, विराट कोहली, सूर्यकुमार यादव, ईशान किशन, ये प्लेयर इंपॉर्टेंट बन जाएगा। अब देखो मैच के सिचुएशन पर डिपेंड करता है कि हार्दिक पांड्या को टीम ऊपर बैटिंग में प्रमोट कर सकती है, वो मैच के सिचुएशन पर डिपेंड करेगा। अगर इंडिया की टीम पहले आएगी बल्लेबाजी करने, ठीक है। अगर मान लीजिए वेस्ट इंडीज ने पहले बल्लेबाजी करी और बड़ा स्कोर अगर नहीं करती तो मैं उम्मीद करूंगा कि इंडिया के जो टॉप के 3 प्लेयर हैं वो भाई मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी रहेगी कि यहाँ पे इंडिया की जो टीम रहेगी उनके टॉप ऑर्डर के 3 बल्लेबाज उस स्कोर को जरूर चेज करेंगे। तो जब भी इंडिया पहले बैटिंग करना है कि सेकंड बैटिंग करना है, आपका टीम सिलेक्शन थोड़ा सा चेंज जरूर हो जाएगा। आगे बढ़ते भाई वेस्ट इंडीज की टीम की बात करते हैं। ब्रेंडन किंग जो कि ओपनिंग करेंगे, 6 मैच में 141 रन से 23.5 का एवरेज हेड टू हेड में। वेन्यू के ऊपर देखोगे केवल 5 का एवरेज है, 4 मैच में 23 रन है। मतलब इस वेन्यू पे थोड़ा सा परफॉर्मेंस की चांसेस जो रहेंगे वो कम रहेंगे ब्रैडन किंग के बल्ले से। और सामने मोहम्मद सिराज जो कि स्टार्टिंग में गेंदबाजी करेंगे, पेस तो उनके पास में है और पेस के साथ में स्विंग भी काफ़ी बढ़िया है, तो ब्रैडन किंग के लिए थोड़ा सा भाई मुसीबतें खड़ी जरूर होने वाली है। मेयर्स देखो हिट एंड मिस वाला प्लेयर है भाई, ये चल भी जाए फ्लॉप भी चला जाए, इसका कुछ नहीं कह सकते। 3 मैच 114 रन है, 38 का एवरेज है, 2 विकेट है हेड टू हेड में, जबकि वेन्यू पे भी अच्छी परफॉर्मेंस मुझे दिखी। 3 मैच में 111 रन से 37 का एवरेज है, बट गेंदबाजी में इनके नाम कोई भी विकेट नहीं है। उसके बाद के कार्ट है, ये प्लेयर स्टार लगा लो, थोड़ा सा यूनिक पिक आपके लिए जरूर बनेगा। एक मैच में 5 रन है हेड टू हेड के अंदर, जबकि वेन्यू के ऊपर 3 मैच में 31 रन से 10.5 का एवरेज है। साई होप जो कि टीम के कैप्टन होंगे, 23 मैच में 877 रन से 46.5 का एवरेज है, जबकि भाई वेन्यू के ऊपर 10 मैच में 296 रन से 29.5 का एवरेज है। देखो साई होप जो रहेंगे ना ये इंपॉर्टेंट रहेंगे, स्टार लगा लो इनके साथ में तो आप लोग वेस्ट इंडीज के साइड से अपनी टीम में जरूर जाओगे। उसके बाद में सिमरन हिटमायर 12 मैच में 500 रन से 45.5 का एवरेज है अगेंस्ट इंडियन टीम, ठीक है। उसके बाद वेन्यू के ऊपर 6 मैच में 155 है, 31 का एवरेज है। रोमन पोवेल 10 मैच 143 14.5 का एवरेज है, वेन्यू पे कोई स्टैट्स नहीं है। रोमारियो शेफर्ड 2 मैच में 53 रन से 2 विकेट है, वेन्यू के ऊपर 1 मैच में 8 रन से कोई भी विकेट इनके नाम नहीं है। अब सबसे ज्यादा जो इंप्रेस किया ना वो मुझे किया अल्जारे जोसेफ के स्टैट्स ने, ठीक है। अगर हेड टू हेड में बात करें वनडे में तो 12 मैच में 20 विकेट इनके नाम है, जबकि वेन्यू के ऊपर परफॉर्मेंस देखोगे तो 9 मैच में 23 विकेट इनके नाम है और 144 रन भी कर रखे हैं। मतलब इस वेन्यू पे अल्जारे जोसेफ का जो परफॉर्मेंस है वो काफी शानदार है, लेकिन अभी रिसेंटली टेस्ट मैचेस में ये उतना कुछ खास इंपैक्ट नहीं छोड़ पाए थे। तो आप लोग अपनी टीम ऐसे यूनिक ट्राई कर सकते हो जो कि बैटिंग बढ़िया करके भी जा सकते हैं, ठीक है। Kevin Sinclair head to head में कोई स्टेट नहीं है, वेन्यू के ऊपर 3 मैच में 5 विकेट है। डोमिनिक ड्रेक्स ना हेड टू हेड में कोई स्टैट्स है ना वेन्यू पे, लेकिन बढ़िया गेंदबाज है भाई, लेफ्ट आर्म फास्ट आपको गेंदबाजी करता हुआ दिखेगा और अगर बैटिंग आएगी ना तो वहां पे भी अच्छे रन मार सकता है, ठीक है। तो ये चीज आप लोग डोमिनिक ड्रेक्स के बारे में याद रखोगे। उसके बाद में गुरदास मोती रहेंगे, एक मैच में 2 विकेट है हेड टू हेड में, बाकी वेन्यू पे इनके कोई भी स्टैट्स नहीं है। अब गुरदास मोती की जगह पे हो सकता है टीम भाई अदर किसी प्लेयर को भी चांस यहाँ पे दे सकती है। तो ये मेरे अकॉर्डिंग जो वेस्ट इंडीज की टीम है वो रहेगी। अगर मान लीजिए इनमें से कोई प्लेयर मिस होता है या फिर इनकी जगह पे कोई अदर प्लेयर खेलेगा, उसके जो स्टैट्स होंगे वो आपको टेलीग्राम पे टॉस के बाद अपडेट किए जाएंगे, उसकी आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेनी। अब वेस्ट इंडीज के सभी प्लेयर के आपने स्टैट्स देख लिए। स्टार्टिंग में बल्लेबाजों के लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट चीजें हो सकती है क्योंकि मोहम्मद सिराज भाई देखो पेस भी उनके पास में बढ़िया और स्विंग भी उनके पास में काफी बढ़िया है, तो अर्ली विकेट गिर सकते हैं। तो केसी कार्टे, साई होप, सिमरन हिटमायर, ये मेरे हिसाब से 3 इंपॉर्टेंट पिक्स बन सकती है। पोवेल के अंदर देखो काफ़ी ज़्यादा कैपेबिलिटी आपको देखने को मिलेगी, काफ़ी तगड़ा प्लेयर है, लेकिन रिसेंटली फॉर्म उतनी बढ़िया है नहीं। तो बाकी आप लोग अगर अपनी टीम में पिक करना चाहो कर सकते हो। रोमारियो शेफर्ड मेरे हिसाब से ज़्यादा बेहतर विकल्प हो सकते हैं क्योंकि बैटिंग तो डेफिनेटली इनकी आएगी, क्योंकि वेस्ट इंडीज़ के विकेट्स तो बहुत गिरेंगे, ठीक है। और ये बंदा फिर बैटिंग में भी आपको अच्छा करके दे सकता है, इवन गेंदबाजी में भी पूरे अपने 10 ओवर डाल के जरूर जाएगा, ठीक है। तो ये आपके लिए बहुत बढ़िया विकल्प रहेगा। तो रोमारियो शेफर्ड के साथ में जा सकते हो। एल्जेरो जोसेफ के साथ में अकॉर्डिंग टू वेन्यू स्टैट्स काफ़ी बढ़िया मुझे लगे, तो आप लोग ट्राई अपनी टीम में जरूर कर सकते हो। बाकी रिसेंट जो फॉर्म है वो उतनी कुछ खास बढ़िया तो इनकी है नहीं। तो ये पूरी वेस्ट इंडीज की टीम की आपके सामने स्टैट्स है, जहां से आपने इंडियन टीम के पूरे स्टैट्स देख लिए भाई। अभी चलते हैं डेमो टीम पे। इस मैच के जो डेमो टीम मैंने क्रिएट करी है एक बार वो देख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ से अभी आप लोग देख पाओगे मेरी जो डेमो टीम इस मैच की वो आपके सामने है। यहाँ से विकेट कीपिंग सेक्शन से साई होप को मैंने पिक किया, रोहित मेरे पास में रहेंगे, विराट रहेंगे, शुभमन गिल रहेंगे, सिमरन हिटमायर रहेंगे, हार्दिक पांड्या, रविंद्र जडेजा, काइले मेयर्स रहेंगे, मोहम्मद सिराज रहेंगे, कुलदीप यादव, यूजी चहल मेरे पास में रहेंगे। ये मेरी 11 प्लेयर की टीम है। आप लोग क्या करोगे, कोई भी इंडियन गेंदबाज कम करके या तो वेस्ट इंडीज का एक गेंदबाज पिक कर लो, या फिर आप लोग रोमारियो शेफर्ड के साथ में जाओ जो कि आपको बैटिंग बैकअप भी दे सकते हैं, उनके साथ में जाओ, या फिर अदर कोई बल्लेबाज जैसे कि केसी कार्टे जो कि आपके लिए अच्छे यूनिक पिक हो सकते हैं भाई, उसको भी टीम में अपनी ट्राई जरूर कर सकते हो, ठीक है। तो फिलहाल मेरी कैप्टनसी शुभमन को रहेगी, वाइस कैप्टनसी मेरी यहाँ पे विराट कोहली को रहेगी। आप लोग चेंज कर सकते हो, रोहित के साथ में जा सकते हो जिनका एवरेज आपको 57 के आसपास मिलेगा वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट। और भाई अगर आप लोग जाना चाहो थोड़ा सा यूनिक तो आपके पास में से होप की भी काफ़ी बड़ी ऑप्शन है, ठीक है। तो इनके साथ में भी आप लोग अपनी टीम में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी में जा सकते हो। लेकिन अभी के लिए एक चीज़ ध्यान रखना, ये सिर्फ डेमो टीम है, ठीक है। कोई भी चेंज इस टीम में टॉस के अकॉर्डिंग करना पड़ सकता है, और अगर इस टीम के अंदर मैं कोई भी चेंज करूंगा तो उसके बाद जो फाइनल टीम रहेगी वो मिलेगी आपको Telegram Channel पर टॉस के बाद में। तो टेलीग्राम के साथ में जुड़ जाना भाई, ये Telegram Channel है, इसका लिंक आपको comment सेक्शन और वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर मिलेगा, तो फटाफट जाइए और सबसे पहले टेलीग्राम के साथ में ज्वाइन आप लोग जरूर से कर लीजिए। उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा भाई, पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लेना, आने वाले किसी भी मैचेस की वीडियोज आपको मिस नहीं करनी। मिलते हैं दोस्तों अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूँ आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम कॉम्बिनेशन बनाओगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।